नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस वीडियो में बात करने बालें टाटा पावर के बारे में आज के दिन काफी जबरदस ख़बर आए ये 3000 EV चार्जिंग स्टेशन दिल्ली और NCR में जो है टाटा पावर लगाएगा इसके चलते श्टाप में थोड़ी सी तेजी बनी है आगर बने से पहले चोटी से क्वेश्ट है आप चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब न किया तो भी कर लिजे साथी बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिजे तो देखे ख़बर आप देख सकते हैं चार दिन इस्टेशन लगाने के लिए BSES के साथ करार किया गया और दिल् इस को दिल्ली के रिस्पेक्ट में देखेंगे तो BSES यमुनवा पावर लिमिटेड है इस कंपनी के साथ जो है टाटा पावर ने एक करार कह लिजे जाय तो किया है जिसके चलती है 3000 इवी पावर इस्टेशन लगाएंगे उसके लबाए एक नज़र दालें कर कंपनी के फि इस इस चुक का पी काफी कॉस्ट लिया आपको दीछ सकता है जो कि 50 के असपस का है जबकि सेक्टर का पी 23 का है इस चुक की फेस्ट वैली भी एक ही जो कि पहले इस्पिलिट हो चुका है कंपनी के पांच को इसका रेवनिवा रेवनियू का ट्रेंट आप देखेंगे सितम में आपको यहां ग्रोथ देखने को मिलेगी वहीं जून से लेगे सितंबर 21 यानि क्वार्टली बेसिस पे कंपनी का रेविन्य जो है डिप आते वह देखने को मिला और इसको मार्चिक किसे क्वार्टर से अगर कंपेर करेंगे तो आपको लगातार रेविन्य में कंपनी के पाते पर देखने को मिल रहा है अब क्यूसरी के नंबर जो आना स्टार्ट हो जाएंगे साथ जैनुवरी 2020 से मतलब आने वाले दो चार दिनों में तब इन कंपनी से जब नंबर आएंगे तब लेकिन किस तरह के नतीजे हैं उम्मीद करते हैं अच्छे नतीजे अगर कंप के क्वाटर के में अरक क्यूटर को घरते हैं और इस कौर्टर में कमनी लिए पोस्ट किया था अब कमपनी की उत्री नंबर में अगर मुनाफ़ा पोस्ट करती है तो काफी पैटर रहेगा अगर कहता ही पोस्ट करती है अगर घठा बढ़ जाता है तो फिर वो अगर इन चिंता का एक विश्य स्टॉक के लिए बनेगा देगे जहां तक अब तक की स्तती की बात करेंगे तो पिछले महीनावा इस्टॉक ने काफ़ी बंपर तेजी बनाई थी जो कि आप देख रहे हैं स्टॉक अगर मैं आपको मंत्री चार दिखाऊं तो अपने ओल्टाइम हाई से के पास ही आपको देखने को मिलेगा जो कि इसका कहने कारते है प्रीवेसली कोई स्टॉक के पास हर्डल नहीं है और साथ ही बात करेंगे अगर बाउन वीक के हाई की ओल्टाइम के हाई की तो देखी दोसो सरट से टर्ट सेट की रेंज स्टॉक जाकर काफी जादा गिरा और दो आज सपोर्ट लिया करीब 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 दोसो पांट रूपे के आसपास और फिर से वहीं से मोमेंटम मनाना स्टॉक ही है डेली बेसिस पे थोड़ थोड़ी स्टॉक में गंटिनियूसली बाइंग आते हो देखने को मिल रही है दोसो पचीस के एक लेवल के उपर आज स्टॉक ने फाइनली बनती दी है उमीद करते हैं अगला टार्गेट करीब करीब 232 से 235 की रहेंज का बैट सकता है अगर वो निकाल लेता है तो फिर 250 तक जाते वह देखने को मिलेगा किसी ने बाइक कर रहा है तो होल्ड कर सकते हैं इस प्राइब बाइक करना चाहता है तो व्यू लॉंग है तब ही करेगा क्योंकि स्टाक काफी महंगा जो है नीचे की स्थे देखेंगे तो आपको काफी महंगा दिखेगा उस सेक्टर का पी मेंने आपको दिखाया तो PR κιबणनी के तुलना महंगा ही ट्रेट कर रहा है कमेंट के बताना अगर आपने बाई कर रखा है आपका क्या अपिनियन है वीडियो अच्छे लगा इसको लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद